Hello members, welcome back to own channel StockMarket Funda में। अब देखो आज का ये वीडियो इंपॉर्टेंट रहने वाला है क्योंकि मैं आपको सितंबर मंथ का BREAKOUT स्टॉक्स जो चार्ट पे दिखाई दे रहा है वो बताऊंगा। अब देखो मेरे जो वीडियोस होते हैं वो लर्निंग पर्पस बहुत स्ट्रांग होते हैं क्योंकि अगर आपको स्टॉक में ग्रिप लानी है तो ये बहुत काम आ सकता है। और मैं आज इस वीडियो में ऐसी ऐसी चीजें बताऊंगा जो आपके फ्यूचर में बहुत काम आने वाली है। ठीक है, तो दो स्टॉक्स है, स्टॉक के फंडामेंटल कैसा है, स्टॉक टेक्निकल कैसा है, वो आपके काम आएगा। और फिर कोई क्वेरी है कमेंट कर लीजिएगा। क्लियर। अब देखो यहाँ पे एक सर ने पूछा था, आप सभी लोग जानते हैं कि हम लोग यहाँ पे मंथली BREAKOUT सीरीज बताते हैं कि भाई कौन सा स्टॉक में मंथली चार्ट पे BREAKOUT है। अब वो BREAKOUT मोस्टली सस्टेन कर ले जा, कर जाता है 95 टू 99%। ओके, तो आप देखोगे यहाँ पे सर ने काफी कमेंट्स किया था कि सर यहाँ पे ट्राई कीजिए कि सितंबर मंथ में कोई मंथली BREAKOUT है वो कवर कर दीजिए। ओके, तो वो मैं आप डेफिनेटली कवर करूंगा। उससे पहले आज मैंने यहाँ पे एक बीटीएस दिया था जो मुझे लगा था कि भाई यहाँ पे एजुकेशन पर्पस यहाँ पे मोमेंटम हो सकती है। स्टॉक का हाई था 274 का, तो दोनों टारगेट यहाँ पे अचीव होते हुए दिखाई दिए हैं। अब देखो मंथली BREAKOUT होता क्या है और ये वीडियो आपके काम का क्यों है, सुनो ध्यान से। मंथली BREAKOUT में जैसे कि JWL स्टॉक है या दूसरे ABC स्टॉक्स बहुत सारे आते हैं। ओके, आप सभी जानते हैं, मैं नाम नहीं ले सकते, इतने अनगिनत हैं। ठीक है, जो मंथली BREAKOUT करते हैं चार्ट्स पे और काफी अच्छी मोमेंटम भी कर लेते हैं। अब मैंने आपको कुछ टाइम पहले दो स्टॉक बताए थे, वो था क्या महा सिमलेस करके, ठीक है, ये स्टॉक नीचे के 480 से बताया था, स्टॉक ऊपर गया था 540 पे, आ, कुछ पता नहीं न्यूज आई या रिजल्ट आया, स्टॉक फॉल कर गया, नीचे गया और बाद में ये वापस रिकवर कर गया। ओके, और ये जो प्रीवियस स्विंग था उसको भी ब्रेक कर गया। मुझे किसी ने पूछा था कि सर क्या करें, मैंने आपको यही बताया था कि अगर ये 500 वापस टच कर लेता है, इसका मीनिंग भाई इसको ऊपर जाना है। अब वो आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों ऊपर जा सकते हैं। तो इसने वापस टेस्ट किया और ये स्टॉक वापस ऊपर गया। अब ये मोमेंटम स्टिल ऑन है, ठीक है, लेकिन मैं ये स्टॉक करंट वीडियो में नहीं कवर करूंगा क्योंकि मैं कवर कर चुका हूं। आपको फोकस करना चाहते हैं ये फोकस कर सकते हैं क्योंकि ये स्टॉक में मोमेंटम स्टिल है और ये फ्रेश स्टार्ट हुई है मोमेंटम। लेकिन हाँ स्लो है, ये बात ध्यान में रखिएगा। उस टाइम पे भी स्लो था जब ये दिया था, बातचीत हुई थी कि भाई ये मंथली BREAKOUT वाला है, तब ये जून मंथ में आई थिंक मैंने दिया था 470 के आसपास कुछ, फिर ये स्टॉक अभी 560 पे आता हुआ दिखाई दिया है। क्लियर। ऐसा ही मिंडा कॉप भी आपको बताया था, I am sure ये भी याद होगा आप लोगों को। ओके, यहाँ पे जो कंटिन्यूअसली बाइंग आ रही थी मिंडा कॉप 266 पे बताया था, उसके बाद 300 पे गया था, 300 पे इसने दो महीने निकाल दिए इस स्टॉक ने एक रेंज के अंदर, उसके बाद ये वापस भागना स्टार्ट कर दिया। ठीक है, तो ये भी ऊपर है। तो बहुत सारे नहीं, आप पूछेंगे सर कभी कभी मंथली BREAKOUT नहीं चलते, भाई उसका टाइम फ्रेम ही 3 से 6 महीने होता है। क्यों? क्योंकि बहुत स्टॉक स्लो होते हैं, ठीक है, तो ये आपके लिए काम आ सकता है। अब देखो सेकंड नंबर का क्वेश्चन, देखो मैं ये दो स्टॉक के, जो दो स्टॉक है वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन थोड़ा समझ लो टेक्निकल, फ्यूचर में आपके काम आएगा। ठीक है, अब देखो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैं यहां पे डिस्कस करना चाहता हूं। अब अगर ये बीटीएसटी की बात करने जाए, ठीक है, वो था यहाँ पे E I H, E I H अगर सर्च मारोगे तो वो होटल करके एक स्टॉक है, ठीक है, यहाँ पे ई आई एच करके होटल स्टॉक है, ई आई एच होटल। आज देखोगे स्टॉक का high two four, two seven four point nine five. अब मैं आपको बताना चाहूंगा ये जो दिया है, ठीक है, बीटीएसटी, ये मेरे सॉफ्टवेयर ने दिया है। तो भाई ये दो स्टॉक्स बताए थे, ग्लैंड फार्मा, माफ कीजिएगा, जीएम फॉर्डर और E I H. E I H convincing लगा तो मैंने फॉरवर्ड किया। ओके, अब देखो मैं ये बताना चाह रहा हूं, जो ये वीडियो आपके लिए काम का है, मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि मार्केट में टेक्निकल वर्क करते हैं, मार्केट में पैटर्न्स होती है। क्या होती है मेंबर्स, रिपीट करो, पैटर्न्स होती है। देखो विदाउट पैटर्न्स कोई सॉफ्टवेयर तो कॉल नहीं दे सकता, कोई बता नहीं सकता सॉफ्टवेयर कि भाई ये मोमेंटम करेगा, ये टेक्निकल BREAKOUT करेगा वगैरह वगैरह। ठीक है, अगर सॉफ्टवेयर एग्जैक्टली परफेक्ट टाइम पे पिक कर लेता है विदाउट वॉलेटिलिटी। अब देखो ये जब दिया था two two sixty five, two sixty six पे था, क्या इसने टू सिक्सटी वन के आसपास गया? नहीं गया, सीधा two sixty eight and two seventy two तक एंड टू सेवेंटी फोर तक गया। ठीक है, तो perfect time, okay, and perfect जो हम लोग एंट्री करते हैं, इसका मीनिंग क्या होता है कि भाई मार्केट में पैटर्न्स है। तो जो मैं आपको मंथली, मंथली BREAKOUT में आपको बताता हूं कि भाई ये स्टॉक मंथली BREAKOUT वाला है, उसमें क्या लॉजिक्स में यूज किए हैं, बीटीएसटी में क्या लॉजिक्स यूज किए हैं, हर एक के पीछे लॉजिक्स होते हैं। अगर मेरा जैसा बंदा अगर यहाँ पे परफेक्ट कोई सॉफ्टवेयर डेवलप कर सकता है जो यहाँ पे BREAKOUT एग्जैक्टली टाइमली पकड़ सकता है और आपको एक दो परसेंट के, अ, बता सकते हैं कि भाई हाँ यहाँ पे रिटर्न हो सकते, तो एटलीस्ट ये चीज आप भी मान सकते हैं कि हाँ मार्केट में रिटर्न पॉसिबल है। ठीक है ना, ये लाइव एग्जांपल है। तो मैं सिर्फ इतना बताना चाह रहा हूं कि एटलीस्ट आप प्रैक्टिस कीजिए कि मार्केट में पैटर्न्स होती है, अगर आप सीख जाओगे तो आपको वो पैटर्न्स आसानी से पकड़ सकते हैं, शॉर्ट एंड सिंपल में। क्लियर? तो पहले तो आपको ये सीखना पड़ेगा कि मार्केट में पैटर्न्स क्या है, समझ रहे हो? तो वही पैटर्न्स मैं बताता हूं। और हर एक, एक बात आखिरी ये ध्यान रख, ध्यान में रख लो कि हर एक में अलग-अलग पैटर्न्स होती है। बीटीएसटी में अलग होती है एक दो परसेंट के लिए, मोमेंटम स्टॉक्स के लिए जो एक से तीन महीने के लिए होती है उसकी अलग पैटर्न्स होती है, दो चार दिन जो स्टॉक्स चलते हैं जैकपॉट हो जाता है, मोमेंटम हो जाते हैं, उसकी पैटर्न्स अलग होती है। ठीक है, उसकी टाइम फ्रेम अलग होता है, उसका परसेंटेज ऑफ रिटर्न दो चार परसेंट के लिए होता है मोमेंटम जैकपॉट। ठीक है, मंथली वाले में दस बारह परसेंट या पंद्रह परसेंट होता है, बीटीएसटी के लिए एक से दो परसेंट होता है। हर एक के लिए अलग अलग पैटर्न्स होती है।
आई बात समझ में? तो मैं आपको हर बार ये वीडियो में यही सिखाने की कोशिश करता हूं कि भाई मंथली BREAKOUT देता हूं उसमें क्या पैटर्न्स है, आपको स्टडी करना चाहिए, ठीक है। तो अगर ये मेरा वीडियो आपके लिए काम का लगता है, एजुकेशन के लिए लगता है, इंटरेस्टिंग लगता है, वीडियो को शेयर जरूर कर देना। भाई देखो, मैं, मेरे को आता है, ठीक है, मेरे पास नॉलेज है, मैंने यहाँ पे ये, मैंने खुद पैसे भी कमाए, ठीक है, देता हूं तो यहाँ पे पैसे मिलते हैं, लेकिन ये नॉलेज आपको भी मिलना चाहिए, आपके कलीग्स को भी मिलना चाहिए, ठीक है। तो ये वीडियो शेयर जरूर कर देना। ओके, फटाफट मुद्दे पे आ जाते हैं, कोई ज्यादा बकवास नहीं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। फर्स्ट बात ये है पैटर्न्स, अ, मंथली BREAKOUT भी अगर आप फोकस करने जाए तो, कि इसने मंथली चार्ट के अंदर ये रेंज ब्रेक की है, वो भी वॉल्यूम्स के साथ। यहाँ पे आप देखोगे पिछले तीन चार महीने में काफी वॉल्यूम्स आए हैं, ठीक है, जो काफी पॉजिटिव है। एंड स्टॉक में बात करने जाए तो मैं समझ गया था डेफिनेटली ये चार्ट पैटर्न देख के कि भाई मतलब, मतलब क्या बोलूं मैं, कौन सा वर्ड यूज करूं, इसका बाप भी इसमें एफ आई प्लेयर्स डेफिनेटली होंगे, मुझे एफ आई होल्डिंग देखने की जरूरत ही नहीं पड़ी, ठीक है। और मैं जैसे ही देखा मैं समझ गया भाई देखो यहाँ पे एफ आई ने जून क्वार्टर में यहाँ पे स्टेक इंक्रीज किया है, मैं इसको हटा देता हूँ, सी एफ आई यहाँ पे स्टेक इंक्रीज किया है, ढाई परसेंट से साढ़े चार परसेंट कर दिया है, डी आई ने भी इंक्रीज कर दिया है, अ, twenty seven point five percent से ट्वेंटी एट परसेंट का। प्रमोटर हालांकि डिक्रीज किया समहाउ, ठीक है, मे बी एफ एन, अ, कुछ लाया होगा क्यू आई पी वगैरह वगैरह, लेकिन हाँ एफ आई के पास स्टेक इंक्रीज हो चुका है, जो पॉजिटिव बात है। ओके, तो मैं ये चीज समझ चुका था। ऊपर के लेवल से अगर आप देखने जाए तो इनके रिजल्ट भी काफी अच्छे आ रहे हैं। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखने जाए तो मैं साल भर का देख रहा हूँ, दो हज़ार बारह में सौ करोड़ का सेल्स था, अभी पाँच सौ तिरपन, अ, फाइव सेवेंटी थ्री करोड़ का यहाँ पे ईयरली बेसिस पे सेल है। पहले तीन करोड़ का प्रॉफिट था, आज वन फोर्टी वन करोड़ का प्रॉफिट है, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी कंपनी है वैसे, और मैं जो न्यूज बताऊंगा वो भी शायद आज इसके काम की है। क्लियर? तो ये कंपनी को आप जरूर फोकस एक बार कर सकते हैं। कौन सा है डायरेक्ट नाम बता देता हूं पहले, और वो नाम आ चुका है, कहां पे गया, कहां पे गया वो बंदा था यहां पे, यस ये वाला बंदा था, एमटार टेक्नोलॉजीज। क्लियर? ओके, अब पॉइंट आ जाता है, अब इंपॉर्टेंट पॉइंट सुनो, पैटर्न सर कैसे फाइंड आउट की जाती है। देखो मैं कुछ टेक्निकल्स बताता हूं और फंडामेंटल भी, कि भाई एफआई ने खरीदारी की है, इनके रिजल्ट ईयरली बेसिस पे काफी अच्छे आ रहे हैं, डिफेंस सेक्टर में कंपनीज हैं, प्रोजेक्ट्स इनको मिलते हुए दिखाई दिए वगैरह वगैरह, जो काफी तक पॉजिटिव है। अगर आपको दिखना है वो भी देख सकते हैं। देखो यहाँ पे एमटार टेक्नोलॉजीज को यहाँ पे चार परसेंट ऊपर जाता हुआ दिखाई दिया। ये न्यूज है थर्टी अगस्त की टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री डेफिनेटली। और इनको लाइसेंस मिला है कि वो फॉरेन कंपनी के एमएनसी के साथ काम कर सकते हैं डिफेंस रिलेटेड, यानी कि उनको, अ, डिफेंस का इंडस्ट्रियल लाइसेंस मिल चुका है। अब वो फॉरेन एमएनसी के साथ यहाँ पे प्रोजेक्ट्स क्रिएट कर सकते हैं, जो काफी हद तक बड़ा पॉजिटिव है और इनका रेवेन्यू काफी हद तक इंक्रीज हो सकता है और इसकी वजह से भी ये स्टॉक ऊपर जाता हुआ दिखाई दिया है।
ठीक है, तो मैं बस खुद से पूछूं, क्या ये फंडामेंटल चीजें नहीं है? ठीक है, क्या रिजल्ट इनके पॉजिटिव नहीं है? क्या एफआई खरीदारी नहीं करे और क्या चार्ट पैटर्न पॉजिटिव नहीं है? ठीक है, अब ये सभी चीजें पॉजिटिव। अब बात आ जाती है सर, मैं कभी-कभी पॉजिटिव देख लेता हूं, लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आता कि करंट लेवल पे एंट्री पॉजिटिव होती है या नेगेटिव। ठीक है, मान लो यहां से पांच परसेंट डिप कर गया तो मैं क्या पैनिक करूं? सिंपल क्वेश्चन, देखो मेरे जैसा सिंपल क्वेश्चन कोई नहीं पूछेगा। ठीक है, सिंपल बात है। मान लो सर सही लेवल है कि नहीं, मुझे ये बताओ, आज दस परसेंट गया, सिंपल वर्ड में आंसर बताओ सर, एंट्री पॉसिबल हो सकती है कि नहीं? देखो पहले तो वापस बताना चाहूंगा, ये स्ट्रिक्टली एजुकेशन पर्पस है, लेकिन मैं सिर्फ ये बताना चाह रहा हूं कि अगर मैं कोई चीजें पिक कर सकता हूं मोमेंटम के लिए या लॉन्ग टर्म के लिए या जैकपॉट के लिए, तो वो मैं क्या सोचता हूं। ठीक है, तो मैं आपकी जगह वो होता, मैं यहाँ पे एक ही चीज सोचता कि भाई यस ये पॉजिटिव है, इवन दस परसेंट जाने के बाद। हाँ, एक चीज मैं ये पक्की बात बताना चाहूंगा कि मेरे हिसाब से यहां से एक प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। ठीक है, प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, क्यों? क्योंकि ये वर्टिकल गया है और मैं बहुत बार बता चुका हूं कि ये जो लाल कलर की लाइन है इसको बोलते हैं ट्वेंटी एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। ठीक है, यहाँ पे ये लाइन आपको कहीं पे भी मिल जाएगी, आप इंडिकेटर्स में जीरोधा में भी जाके सर्च करो, आप स्टॉक्स वगैरह वगैरह, यहाँ पे ई एम ए देखो, ट्वेंटी ई एम ए, ये लाल कलर की लाइन मिल जाएगी। इसके ऊपर वर्टिकल चल रहा है यहाँ पे, इसका मीनिंग है कि स्टॉक में थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। लेकिन मैं ये क्यों जज कर रहा हूं कि यहाँ पे स्टॉक में मोमेंटम कंटिन्यू रह सकती है आगे चलने वाले टाइम के लिए, यानी कि दो महीने, चार महीने, छह महीने वगैरह वगैरह। ये मैं क्यों बता रहा हूं, मुझे क्यों लगता है? क्योंकि देखो यहाँ पे स्टॉक्स में तीन दिन वॉल्यूम्स आए हैं, डेली चार्ट के अंदर थ्री डेज कंटिन्यूसली वॉल्यूम्स, यहाँ पे देखो थ्री पॉजिटिव कैंडल्स, और ये थ्री पॉजिटिव कैंडल्स किसका इशारा करती है? अगर आप हमारे रेगुलर फॉलोअर हो तो बिग बुल पैटर्न याद है, बिग बुल पैटर्न, ठीक है ना, I am sure याद होगा, बिग बुल सीरीज हमारे पहले स्टार्ट हुई थी। थ्री पॉजिटिव कैंडल्स ट्वेंटी डीएमए के ऊपर सस्टेन करना और जैसे ये गिरता है ट्वेंटी डीएमए पे सपोर्ट लेके वापस बाउंस बैक करना, इसको बोलते हैं बिग बुल पैटर्न्स। ठीक है, अब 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 डिक्शनरी में ढूंढने जाओगे भाई बिग बुल पैटर्न क्या होती है, गूगल सर्च करोगे नहीं मिलेगा। ठीक है, नहीं मिलेगा, क्यों? क्योंकि भाई मैंने ईजाद किया है ये वर्ड बिग बुल पैटर्न्स। ठीक है, ये किसी को नहीं पता होता, लेकिन हाँ पैटर्न्स होती है, और बिग बुल यानी कि बड़े प्लेयर्स की पैटर्न्स होती है कि भाई बड़े प्लेयर्स ने एंट्री की है, समझ रहे हो? अगर मेरा कोई वर्ड यूज करके मार्केट में आपको बताता है तो भाई ये तो वर्ड मैंने खुद निकाला है, मैंने कहीं से सुना भी नहीं है। ठीक है ना, तो आपको ध्यान में क्या रखना है, यहाँ पे वॉल्यूम्स थ्री पॉजिटिव कैंडल्स आई है। एक और पैटर्न है, देखो यहाँ पे एक और पैटर्न है, मैं डेली की जगह पे वीकली सर्च करता हूं, यहाँ पे सी ओके, वीकली चार्ट में अगर थ्री पॉजिटिव कैंडल्स कंटिन्यूअसली आती है, ओके, तो भी मेरे हिसाब से यहाँ पे बड़े प्लेयर्स ने एंट्री की होती है और शायद अच्छे टाइम फ्रेम के लिए की होती है। ओके, तो यहाँ पे देखोगे थ्री पॉजिटिव कैंडल्स भी आपको आती हुई दिखाई दी है, यहाँ पे भी थ्री पॉजिटिव कैंडल्स थी, ठीक है, यहाँ पे भी कंटिन्यूअसली कैंडल्स थी, यहाँ पे देखो डीप आया थ्री पॉजिटिव के बाद, लेकिन वापस ये रिकवर कर गया। अब ये वीकली चार्ट है तो यहाँ पे चार वीक डीप आया, यानी कि एक महीना डीप आया। ये शायद वर्टिकल मूव की वजह से डीप आया होगा, मैं बताता हूँ डेली चार्ट में वर्टिकल मूव, तो ये उसकी वजह से एक महीना डीप आया, वापस भाग गया, ठीक है। तो चार्ट पैटर्न ही खुद बता देगी कि भाई मेरे अंदर बड़े प्लेयर्स है, आपको ढूंढना आता है कि नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन मेरे पास बड़े प्लेयर्स है, चांसेस है मैं ऊपर जा सकता हूं। ऐसा भी हो सकता है मैं ऊपर जाने के बाद मार्केट में न्यूज आनी स्टार्ट हो जाए, ठीक है। तो चार्ट पैटर्न ही आपको बता देगी शॉर्ट एंड सिंपल में। अब मुझे एक हमारे व्हाट्सएप मेंबर्स ने भी पूछा था, जैसे कि मैं बोलता हूं मैं सभी को गाइड करता रहता हूं, क्वेश्चन पूछते रहते हैं, अब मैं आंसर देता हूं, उनको लेना नहीं लेना उन पर डिपेंड करता है। लेकिन मुझे एक क्वेश्चन पूछा गया था कि सर मैं अभी यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है कि नहीं, क्या मैं यहाँ से और ऊपर जाने के चांसेस है, तो मैंने ना बोला था क्लियर कट, और ये बात है एक दो दिन पहले की, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहां पे ये जो आपको दिखाई दिया एक क्लियर कट रेजिस्टेंस था, एमटार में क्लियर रेजिस्टेंस था। ये फर्स्ट टाइम टेस्ट करा है, वो भी मंथली चार्ट के अंदर, इसका क्या इसका पप्पा भी फॉल करता, लेकिन ये बंदे ने नहीं किया, ठीक है, सीरियस नोट पे नहीं किया। और ये सितंबर मंथ, सितंबर मंथ का फर्स्ट डे है, फर्स्ट वीक है, और ये सीधा इसने BREAKOUT कर दिया आज ही के दिन, ठीक है, आज ही के दिन कर दिया। जो क्लियर बता रहे हैं भाई मेरे में तो दम इतना स्ट्रांग है ना कि भाई मैं टेक्निकल नहीं देखता, ये खुद स्टॉक बता रहा है। तो चांसेस ये क्लियर है कि यहां से एक और अप ट्रेंड पॉसिबल हो सकता है, पोजीशन ले दो महीने चार महीने based on the technical charts, ठीक है, आई बात क्लियर। अब हल्का फुल्का डीप आता है तो पैनिक करने से कुछ नहीं बनेगा, ओके ठीक है मेंबर्स, I am sure ये समझ में आया। अगर देखो समझ में आ रहा है, मेरी दिल की भावना आप तक पहुंच रही है, वीडियो में कमेंट करते रहना प्लीज, सपोर्ट के लिए कमेंट एटलीस्ट कर दो। मुझे भी ऐसा लगे कि मैं भाई मैं अच्छी लाइफ में कुछ अच्छा कर रहा हूँ, ठीक है, तो मुझे भी कमेंट कर देना एटलीस्ट, एंड लाइक भी कर देना, ठीक है। चलिए ओके, तो सर आपको क्या लगता है, क्या मान लो यहां से वॉल्यूम्स आए हैं तो क्या ये और ऊपर चांसेस आपको कितना लग रहा है? मैं बी फ्रेंकली सर कितना लग रहा है? देखो अगर ये जिस तरह से वॉल्यूम्स आए ना, तो मुझे मेरे हिसाब से वॉल्यूम्स तो अभी जस्ट स्टार्ट हुए हैं, ठीक है, जस्ट स्टार्ट हुए हैं। ये जिस तरह से वॉल्यूम्स आ रहे हैं ये बता सकते हैं कि ये थ्री के आसपास जा सकते हैं, अराउंड थ्री के। अब मैं कंफर्म नहीं बोलूंगा, वापस बोलना चाहूंगा, मैं बेस्ड ऑन the volumes निकाल रहा हूं और बेस्ड ऑन द मोमेंटम दिखा रहा हूं, ठीक है। जिस तरह से मिंडा कॉप बताया था, जिस तरह से महासिमलेस बताया था, जिस तरह से केपी एनर्जी बताया था जो पाँच सौ को टेस्ट किया था, जिस तरह से दूसरे बहुत स्टॉक्स मैं नाम नहीं ले सकते इतने हैं, लेकिन हाँ मोमेंटम्स दिखाई दे रहा है।
आई बात समझ में? ठीक है, तो इसको फोकस कीजिएगा। सेकंड स्टॉक जो हो चुका है वो वो कहाँ पे है? वो यहाँ पे है, वो ग्लैंड फार्मा है। ठीक है, ये ग्लैंड फार्मा है। अब ये मैं इसको डाल रहा हूँ बॉटम आउट कैटेगरी में, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे भी बताया था मैंने ग्लैंड फार्मा नेक्स्ट डे को ऊपर गया था, थोड़ा फॉल किया, वापस ऊपर आ रहा है। अब ये वापस ऊपर आ रहा है, इसका मीनिंग है इसमें दम है। ठीक है, अगर दम नहीं होता तो वापस ऊपर नहीं जाता। देखो मैं सिंपल आपको बताना चाहूंगा, सुनो ध्यान से। मान लो कोई स्टॉक BREAKOUT कर रहा है काफी टाइम के बाद, आपने यहाँ पे एंट्री की, ठीक है, लेकिन उसके बाद फॉल कर गया कोई भी रीजन की वजह से, मार्केट क्रैश हुआ, मार्केट ने सुसाइड कर लिया, कुछ भी हो मार्केट ने, लेकिन एक महीने के अंदर अंदर वापस ये लेवल क्रॉस करता है, तो आप सोचो कि मैं निकलूं या मैं होल्ड करूं। सिंपल वर्ड है ना, मैं निकलूं स्टॉक में से या होल्ड करूं। तो मेरा आंसर यही होता है कि यहाँ पे होल्ड करना होता है जनरली 90 केसेस में, 90% के, क्योंकि अगर ये इतना जल्दी रिकवर कर जाता है फर्स्ट BREAKOUT के बाद, इतना जल्दी रिकवर करता है, इसका मीनिंग है इसको नीचे बैठना नहीं है, इसके नीचे कीड़े लगे हैं, बोलते हैं ना कीड़े लगे, ओके, तो इसके नीचे कीड़े लगे होते हैं, इसकी वजह से ये भागने की कोशिश करते हैं, कीड़े यानी कि बड़े प्लेयर्स, सिंपल वर्ड में। तो चांसेस है कि ये और ऊपर जाने का दमखम रख सकता है। अब सिंपल वर्ड में एक और एग्जांपल लूं तो एक और एग्जांपल आ जाता है ट्राइडेंट का। देखो यहाँ पे ये, ये कीड़े वाले stock on a serious note, ठीक है, देखो यहाँ पे अब ट्राइडेंट ने यहाँ पे BREAKOUT किया 35 पे गया, 38 पे फॉल किया, साइड पे चला गया और वापस ही BREAKOUT किया। अब, अब मेरा एग्जांपल है सही है कि नहीं? ठीक है, कीड़े लगे ना इसके नीचे, ये क्लियर कट कीड़े वाले स्टॉक है। अब ये कीड़े कहां पे जाके रुकेंगे तो ये तो खुद स्टॉक ही बता देगा, ठीक है। तो ये अभी जस्ट शुरुआत है ये कीड़ों की, मतलब मोमेंटम की ये शुरुआत है। तो इसको भी एक प्रायोरिटी पे आप रखना चाहते रख सकते हैं, ये ग्लेनमार्क को रखना चाहते रख सकते हैं। ये कीड़े बता रहे हैं कि भाई यहां से नहीं नहीं तो कुछ ना कुछ 10 15 20 25% में भी चला जाए, ठीक है। लेकिन अगर टेक्निकल चार्ट पे बताना चाहूंगा तो टेक्निकल चार्ट में क्या बता रहे हैं, देखो यहाँ पे मैं इसका मंथली चार्ट ले लेता हूं, यहाँ पे एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ कर लेता हूं, ओके, यहाँ पे ड्रॉ की है, इसका कीड़ा ऊपर चला गया यानी कि पॉइंट टू का रेजिस्टेंस ब्रेक किया। अब फिबोनाची के हिसाब से इसका अगला लेवल आता है 2200 का, यानी कि इसका चांसेस है 2200 के आसपास जा सकता है। एंड सेकंड लेवल है 2600। तो शॉर्ट एंड सिंपल में 26 के आसपास जाने का दम है। अब मैं ऐसा नहीं बोलूंगा ये कल जाएगा, परसों जाएगा, तरसों जाएगा, नरसों जाएगा, लेकिन हाँ जिस तरह से कीड़े हैं इस स्टॉक में, चांसेस है मोमेंटम कर सकते हैं, ओके। और अगर आप बात करने जाए न्यूज की तो न्यूज आ जाती है मार्केट में ऑटोमेटिकली, जैसे कि आपने ये न्यूज पढ़ी होगी 2-4 दिन पहले आई थी कि इनको पॉजिटिव यूएसएफडीए से सर्टिफिकेशन मिला है, ठीक है, यूएसडीए अप्रूवल मिला है, तो ये कुछ न्यूज मार्केट में आ ही जाती है, क्लियर। तो होप ये चीजें एटलीस्ट आप लोगों को समझ में आई है। ये सेम चीज आप ट्राइडेंट में भी फोकस कर सकते हैं, फिबोनाची लगाइए, आपको बताइए पॉइंट टू का रिजेक्शन कहां पे है, पॉइंट फाइव कहां पे, मुझे कमेंट में मेंशन जरूर कीजिएगा।
क्लियर? होप आज का वीडियो इतना स्ट्रॉन्ग इंफॉर्मेटिव लगा होगा कि एटलीस्ट आप कुछ ना कुछ सीखे जरूर होंगे। एंड वीडियो शेयर कीजिएगा भाई एक सपोर्ट के लिए। भाई मैं कुछ नहीं मांगता आपके पास से, ठीक है, डेफिनेटली कुछ नहीं मांगता, लेकिन एक शेयर तो डेफिनेटली बनता है। एंड अगर आप टेलीग्राम में नहीं है जाके जुड़ेगा। मार्केट जब मुझे लगा स्टेबल है मैं ट्राई करूंगा, लेकिन ये स्ट्रिक्टली एजुकेशन पर्पस होगा। अगर आपको ट्राई करना है नहीं कर सकते, मैं सिर्फ ये बताना चाह रहा हूँ मार्केट में पैटर्न्स होती है, ओके। और अगर आपको Demat अकाउंट ओपन करना है, आपको आपकी फैमिली मेंबर्स को IPO के लिए या कुछ कोई भी एबीसी ट्रेडिंग के लिए, तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड की है, आप सपोर्ट करने के लिए यहाँ पे Demat अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। वो Demat अकाउंट की लिंक मैं यहाँ पे फॉरवर्ड कर दूंगा, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, ओके। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।